This story is about the Vikram and Betal. The title is Who is the Groom? ये कहानी Vikram और बेताल के बारे में है, जिसका शीर्शक है असली वर कौन? नमस्ते! बेताल के वापस पेड़ पर लटकने के बाद दो बारा विक्रमा दित्ते उस पेड़ की और दोड़े और पेड़ पर उल्टे लटके बेताल को कंदे पर लाद कर चल पड़े रास्ते में बेताल ने विक्रम का मौन तोड़ने के लिए एक नई कहानी सुनाना शुरू किया आईए उस कहानी को सुनते हैं सदियो पुरानी बात है पाटली पुत्र नगरी में बारस नाम का एक राजा राज किया करता था राजा बहुत पराक्रमी और दयालू था उसकी एक बेटी थी जिसका नाम अहिलिया था अहिलिया बहुत सुन्दर और शुशी लड़की थी जब वो विवाह योग्य हुई तो राजा पारस ने उसके लिए योग्यवर की तलाश शुरू कर दी एक एक करके कई राजकुमार राजकुमारी से विवाह करने की इच्छा लिए राजा के पास आये लेकिन राजा को कोई पसंद नहीं आया राजकुमारी से विवाह करनी के लिए राजा ने एक ही शर्त रखी थी कि उसकी बेटी का होने वाला वर्थ हर चीज में निपुन हो इस तरह कई दिन बीट गए लेकिन राजा को अपनी बेटी के लिए कोई योग्य वर्थ नहीं मिला एक दिन जब राजा अपने दरबार में बैठे थे तबी वहाँ एक राजकुमार आया और उसने कहा मैं राजकुमारी एहलिया से विवाह करना चाहता हूँ यह सुनकर राजा ने कहा राजकुमार मैं अपनी बेटी का विवा उस व्यक्ति से करूँगा जिसमें सभी गुण हो इस पर राजकुमार ने जवाब दिया मेरे पास एक अद्वितिय वाहन है जिसमें बैठकर शनो में कहीं भी पहुँचा जा सकता है यह सुनकर राजा ने कहा ठीक है तुम कुछ दिन रुको मैं राजकुमारी से पूछ कर तुम्हें जवाब दूँगा कुछ दिनों बाद एक और राजकुमार वहाँ पहुचा उसने राजा से कहा मैं भूत वर्तमान वभविश्य तीनों काल देख सकता हूँ मैं चाहता हूँ कि राजकुमारी का विवाह मुझसे हो राजा ने उसे भी इंतजार करने को कहा कुछ दिनों के बाद राजा पारस के पास एक और राजकुमार उनकी बेटी का हाथ मांगने आया राजा ने उससे पूछा कि तुम में ऐसा क्या गुण है जो मैं अपनी पुत्री का विवाह तुमारे साथ करूँ राजकुमार ने कहा राजन मैं तलवार बाजी में निपुन हूँ मेरी तलवार के सामने कोई भी टिक नहीं सकता है राजा ने उससे कहा बहुत खूब राजकुमार आप कुछ दिन प्रतीक्षक करें मैं अपनी बेटी से बात करके आपको जवाब दूँगा अब राजा असमंजस में पड़ गया कि तीनों ही राजकुमार गुणवान है लेकिन वह तीनों से तो राजकुमारी की शादी नहीं कर सकता तो अब सवाल यह था कि राजकुमारी का विवा किस से होना चाहिए वहीं दूसरी और एक भयानक राक्षक राजकुमारी अहिलिया पर नजर लगाए हुए बैठा था और एक दिन मौका मिलते ही वह राजकुमारी को उठा कर ले गया यह खबर जैसे ही महल में फैली तो राजा, रानी और तीनों राजकुमार एक जगा एक खटा हो गए तीनों काल देखने वाले राजकुमार ने बताया कि वो राक्षस राजकुमारी को नंदा देवी परवत पर ले गया है इस पर पहले राजकुमार ने कहा मैं अपना वाहन लेकर आता हूँ हम सब उस पर बैठ कर राजकुमारी को बचाने नंदा देवी परवत पर जा सकते हैं तीसरे राजकुमार ने अपनी तलवार निकाली और कहा मैं उस राक्षस को मार गिराऊंगा इसके बाद तीनो राजकुमार वाहन पर बैठ कर नंदा देवी परवत की ओर चल पड़े उन्हें जैसे ही वो राक्षस दिखा तो तलवार बाज राजकुमार ने खुशलता से उसका वद कर दिया और वो राजकुमारी को बचा कर महल ले आए इस कहानी को सुनाने के बाद बेतान ने राजा विक्रम से कहा राजन राजकुमारी को बचाने में तीनो राजकुमारों का योगदान था तो अब तुम मुझे बताओ कि राजकुमारी का विवाह किस से होना चाहिए राजन मैंने सुना है कि तू हमेशा नयाय करता है जल्दी उत्तर दे वरना तेरे सिर के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा इस पर राज़ विक्रमादित्य ने उत्तर दिया कि राजकुमारी का विवाह कलवार बाज राजकुमार से होना चाहिए क्योंकि उसने राजकुमारी को बचाया और बाकी दोनों राजकुमारों ने केवल उसकी सहायता की बस फिर क्या था जैसे ही राज़ विक्रमादित्य बोला बेताल उसकी पीट से उड़कर फिर से पेड़ पर जा लटका इस कहानी से हम यह सीखते हैं कि मुश्किल समय में साहस ही काम आता है इसलिए मुसीबत को देखकर घबराई नहीं हमेशा साहस दिखाकर उस मुश्किल से बाहर निकला जा सकता है कहानी समात धन्यवाद कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और शेर करना ना भूलें